pran pratishtha के कार्यक्रम से पहले रामलला के पहले दिव्य दर्शन हुए हैं। रामलला की नई तस्वीर गर्भगृह में उनके विराजमान होने से पहले की है, जिसका श्रृंगार मूर्तिकार अरुण योगीराज की देखरेख में किया जा रहा है।
तस्वीर में श्री राम के चेहरे पर मधुर मुस्कान है और माथे पर तिलक है। कर्नाटक की कृष्णशिला से इस प्रतिमा को तराशा गया है। इस प्रतिमा के सर्वोच्च शिखर पर सूर्यवंश की निशानी भगवान सूर्य को उकेरा गया है। मूर्ति के दोनों तरफ भगवान विष्णु के दसों अवतारों को भी उकेरा गया है। रामलला की इस मूर्ति को मूर्तिकार अरुण योगीराज की देखरेख में आभूषणों से सजाया जा रहा है और बाईस जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के बाद भगवान अपने पूरे स्वरूप में नजर आएंगे। इसी बीच रामलला की एक और तस्वीर सामने आई, जिसमें भगवान राम एक हाथ में धनुष और दूसरे हाथ में तीर के साथ दिखाई दे रहे हैं। गुरुवार दोपहर को रामलला की मूर्ति को गर्भगृह में विराजमान किया गया था। मंदिर के निर्माण की देखरेख करने वाली संस्था राम जन्मभूमि ट्रस्ट के मुताबिक मंत्रोच्चार के साथ रामलला को गर्भगृह में विराजमान किया गया था।
इधर गर्भगृह में स्थापित की गई रामलला की भव्य तस्वीर भी सामने आई, जिसमें रामलला के पूरे स्वरूप को देखा जा सकता है। मैसूर के मूर्तिकार अरुण योगीराज ने इस मूर्ति को बनाया है।
ये प्रतिमा पांच साल के बालक की कोमलता को समेटे हुए बेहद दिव्य और सुंदर है। मूर्ति के ऊपर मुकुट और आभा मंडल मौजूद है। गले में गुलाबी रंग की माला है और भगवान श्री राम के पांच साल के बाल स्वरूप की ये प्रतिमा कमल के पुष्प पर विराजमान है और कमल दल पर खड़ी मुद्रा में मूर्ति के हाथ में तीर और धनुष हैं। साथ ही मूर्ति की आंखों को पीताम्बर पट्टिका से ढका गया है, जिसे बाईस जनवरी को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद खोला जाएगा। इस प्रतिमा को देखकर साधु संत भावुक हो गए।
अति मनमोहक है और कुछ कह नहीं सकते। प्रांगण में खड़े हुए तो खड़े ही रह गए, देखते ही रह गए। मूर्तिकार ने जो मूर्ति बनाई है वाकई मतलब कुछ बोल नहीं सकते।
इससे पहले गुरुवार को रामलला के विग्रह को मंत्रोच्चार और पूरे विधि विधान के साथ ram mandir में स्थापित किया गया,
इन सबके बीच रामलला की एक और प्रतिमा की खूबसूरत तस्वीर सामने आई है। इस तस्वीर में रामलला पूरे श्रृंगार में दिख रहे हैं। हालांकि मूर्ति की आंख पीली पट्टिका से ढकी हुई है। रामलला की मूर्ति का श्रृंगार मूर्तिकार अरुण योगीराज की देखरेख में चल रहा है और इस मूर्ति में सिर पर खूबसूरत मुकुट के साथ रामलला की प्रतिमा है।
जिन्होंने ram mandir के सिंहासन, दरवाजे, खंभे, सीढ़ियों से लेकर प्रथम और दूसरे तल का डिजाइन तैयार किया, पत्थरों को तराशा।
नागर शैली जिसको बोलते हैं, ये साउथ इंडियन में बोली जाती है, उस तरह का ये सब। और आर्किटेक्ट ने इसको खूब अच्छे ढंग से दर्शाया। मतलब इंडिया में नहीं, मैं तो बोलता हूँ पूरी दुनिया में सब मंदिर आज की तारीख में इस शैली का नहीं होगा।
मंदिर के गर्भगृह की दीवारों, छतों, दरवाजों, फर्श और सीढ़ियों को मकराना के पत्थरों से तराशा गया है। यही नहीं, मंदिर निर्माण से जुड़ी जानकारियों को मोहम्मद इमरान ने पच्चीस साल तक गुप्त रखा। मोहम्मद इमरान और उनके चीफ आर्किटेक्ट गनी मोहम्मद को प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल होने का निमंत्रण मिला है।
श्यामशिला से बनी श्री राम के बाल स्वरूप की प्रतिमा अपने आप में अद्वितीय है। मंद मंद मुस्कान वाली रामलला की ये प्रतिमा बहुत कुछ समेटे हुए है। इस प्रतिमा के दोनों तरफ भगवान विष्णु के दस अवतारों का चित्रण किया गया है। रामलला की दाईं भुजा की ओर उनके मत्स्य, कूर्म, वाराह, नरसिंह और वामन अवतारों की मूर्तियां उकेरी गई हैं, जबकि उनकी बाईं भुजा की तरफ परशुराम, श्री राम, कृष्ण, बुद्ध और कल्कि अवतारों की मूर्तियां बनी हैं। साथ ही श्री राम प्रतिमा के शिखर पर सूर्यदेव विराजमान हैं। श्री राम सूर्यवंश के थे, इसलिए उनके वंश के देवता को सबसे ऊपर स्थान दिया गया है। वहीं ऊपर की ओर रामलला के चेहरे के आसपास ओम, शंख, चक्र, गदा और स्वास्तिक के प्रतीक बने हैं। प्रतिमा के नीचे की ओर एक तरफ हनुमान और दूसरी ओर गरुड़ की मूर्ति बनी है। श्री राम की इस प्रतिमा के एक हाथ धनुष और दूसरे हाथ में तीर है, जबकि रामलला के मस्तक पर हीरा जड़ा जाएगा। वहीं रामलला के चरणों के नीचे कमल दल की आकृति बनाई गई है। राम जन्मभूमि पर बन रहे मंदिर के गर्भगृह में रामलला की मूर्ति स्थापित हो चुकी है। pran pratishtha के तय अनुष्ठानों के पूरा होने के बाद भक्त रामलला के दर्शन कर पाएंगे। ram mandir में आज अरणि मंथन से यज्ञ कुंड में अग्नि प्रज्वलित की गई,
जिसके साथ रामलला की pran pratishtha से पहले चौथे दिन का अनुष्ठान पूरा हुआ। अरणि मंथन करके अग्नि को प्रज्वलित किया गया, जिसे नौ कुंडों में बांटा गया।
ये अग्नि आज से प्रारंभ होकर के बाईस तारीख तक, जब तक पूर्णाहुति नहीं होगी तब तक इसमें दिन रात प्रज्वलित रहेगी।
वहीं आज नवग्रहों को स्थापित करके उनकी पूजा की गई और बड़ी वेदी पर चांदी की प्रतिमा स्थापित करके महापूजा की गई।
मंडप के चार कोनों में चार वेदियां हैं। एक में योगिनी वेदी है, एक में क्षेत्रपाल है, एक में वास्तु है और एक में नवग्रह है।
आचार्यों के मुताबिक योगिनी और क्षेत्रपाल अग्नि की रक्षा करते हैं, इसलिए pran pratishtha के अनुष्ठान के लिए इनका पूजन भी बेहद जरूरी है।
अरणि मंथन से अग्नि को प्रज्वलित करके अनुष्ठान को आगे बढ़ाया गया। आइए आपको बताते हैं कि कैसे अरणि मंथन के लिए अग्नि प्रज्वलित करते हैं और यज्ञ किया जाता है। अरणि शमी की लकड़ी का एक तख्ता होता है जिसमें एक छिछला छेद होता है और इसी छेद में पीपल की लकड़ी से बनी छड़ी को मथनी की तरह तेजी से चलाया जाता है, जिससे तख्ते में चिंगारी निकलती है और हवा देकर आग को बढ़ाया जाता है। और यज्ञ में इसी अग्नि का उपयोग किया जाता है, जिसके साथ साथ ऋषि मुनि विशेष मंत्रों के माध्यम से अग्नि देवता का आह्वान करते हैं। ऐसे मान्यता है कि उन मंत्रों से प्रभावित होकर अग्नि देवता स्वयं यज्ञ कुंड में प्रकट होते हैं। अरुणी मंथन के साथ ही आज श्री राम मंदिर के लिए विशेष वास्तु शांति पूजा भी विधिवत तरीके से हुई, जिसमें भगवान का गृह प्रवेश कराया जाएगा।
वास्तु शांति के लिए पूरे मंदिर को एक सूत्र में लपेटा गया। ऐसी मान्यता है कि इससे मंदिर की रक्षा होती है।
वास्तु शांति हो करके पूरे मंदिर को जो है सूत्र वेष्टन बोलते हैं उसको, उसकी रक्षा के लिए उसको लपेटा जाएगा। और मंदिर के चारों तरफ जो है एक दूध की धारा होगी, एक जल की धारा होगी।
बारह अधिवासों में से एक धान्याधिवास अनुष्ठान भी कराया गया। इसमें भगवान को धान में रखा गया। ये सभी अधिवास इक्कीस जनवरी तक पूरे कर लिए जाएंगे।
इक्कीस तारीख को रात को जब भगवान सो जाएंगे, उनको पलंग पर सुलाया जाएगा, उसको शय्याधिवास बोलते हैं, तो उस दिन ये कार्य पूरा होगा।
शनिवार से pran pratishtha संबंधित होम शुरू होंगे, जो बेहद अहम अनुष्ठान है, जिसमें भगवान को घी में रखा जाएगा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नासिक के कालाराम मंदिर से प्राण प्रतिष्ठा से पहले देश के मंदिरों में सफाई अभियान का संदेश दिया था, जिसके बाद मंत्री और सांसद देश के अलग अलग हिस्सों में पहुंचकर मठों और मंदिरों में सफाई अभियान को आगे बढ़ा रहे हैं। इसी सिलसिले में केंद्रीय मंत्री अमित शाह असम में सफाई अभियान में शामिल हुए। अमित शाह ने असम के तेजपुर में मंदिर में पोछा लगाया और सफाई अभियान की कड़ी में अपना हाथ बटाया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बाईस जनवरी को Ayodhya में होने वाले प्राण प्रतिष्ठा समारोह की तैयारियों का जायजा लेने के लिए आज Ayodhya पहुंचे। इस दौरान उन्होंने रामकथा पार्क में समीक्षा बैठक भी की।
जबकि योगी आदित्यनाथ ने अपने Ayodhya दौरे की शुरुआत हनुमानगढ़ी से की। Ayodhya पहुंचने पर उन्होंने सबसे पहले हनुमानगढ़ी में पूजा अर्चना की। इसके बाद योगी आदित्यनाथ ram mandir पहुंचे, जहां उन्होंने मंदिर निर्माण और प्राण प्रतिष्ठा से जुड़ी तैयारियों का जायजा लिया, अधिकारियों से बातचीत की और उन्हें जरूरी दिशा निर्देश भी दिए।
बाईस जनवरी के इस ऐतिहासिक पल के कार्यक्रम को पूरी भव्यता के साथ, पूरी दिव्यता के साथ, सुरक्षित और सुव्यवस्थित तरीके से संपन्न करने के लिए अपनी तैयारियां लगभग पूरी कर ली हैं।
सी एम योगी ने ram mandir परिसर का भ्रमण भी किया। इस दौरान वो बेहद खुश नजर आए और ram mandir बनने की खुशी छिपा नहीं सके।
योगी आदित्यनाथ ने जनता से अपनी भावनाओं पर संयम रखने और तालमेल के साथ भगवान राम के दर्शन करने की अपील भी की। योगी आदित्यनाथ ने कहा कि लोग कार्यक्रम बनाकर ही Ayodhya आएं।
जबकि Ayodhya दौरे में योगी आदित्यनाथ विंटेज कार की सवारी करते हुए भी नजर आए। इस दौरान उन्होंने हाथ हिलाकर सड़क किनारे खड़े लोगों का अभिवादन स्वीकार किया। इसके अलावा योगी आदित्यनाथ आयोजन स्थल पर चल रही एक हजार आठ कुंडीय हनुमान महायज्ञ में भी शामिल हुए। योगी आदित्यनाथ ने आहुति देकर सुखी, स्वस्थ व समृद्ध उत्तर प्रदेश की कामना की।
स्वाभाविक रूप से संपूर्ण Ayodhya धाम और पूरे उत्तर प्रदेश और देश में उत्साह का माहौल है।
एक महीने के अंदर तीसरी बार Ayodhya पहुंचे योगी आदित्यनाथ ने बोट से सरयू घाट का भी जायजा लिया, तो इसके बाद नाविकों को लाइफ जैकेट्स भी बांटी। योगी आदित्यनाथ ने बताया कि प्रदेश सरकार ने प्राण प्रतिष्ठा समारोह और इसके बाद Ayodhya आने वाले
बाईस जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब ramlala की प्राण प्रतिष्ठा करेंगे तो देश की नामचीन हस्तियां इस ऐतिहासिक पल का गवाह बनेंगी। देश के कोने कोने से आने वाले वी वी I P मेहमानों के लिए Ayodhya एयरपोर्ट अथॉरिटी ने खास तैयारी की है। एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक बाईस जनवरी को Ayodhya में पचास से ज्यादा छोटे बड़े और चार्टर्ड प्लेन्स पहुंचेंगे। फिलहाल Ayodhya एयरपोर्ट पर चार बड़े विमानों की पार्किंग के लिए जगह है और इनमें से एक पार्किंग एरिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आधिकारिक विमान के लिए रिजर्व है। बाकी के विमानों की पार्किंग के लिए यू पी समेत पांच राज्यों के बारह एयरपोर्ट्स पर व्यवस्था की गई है। एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक लखनऊ में आठ और कानपुर में दस विमानों को पार्क किया जा सकता है।
प्रयागराज और कुशीनगर में चार चार विमानों की पार्किंग की व्यवस्था है। इसी तरह वाराणसी में छह और गोरखपुर में सत्रह विमान पार्क हो सकते हैं। दूसरे राज्यों की अगर बात करें तो इंदौर में दस और खजुराहो में चार विमानों को खड़ा किया जा सकता है। साथ ही जरूरत पड़ने पर विमानों को देहरादून, देवघर और गया एयरपोर्ट पर भी पार्क किया जा सकता है। पीलीभीत में राम मंदिर के लिए सबसे लंबी बांसुरी तैयार की जा रही है।
उत्तर प्रदेश के पीलीभीत में राम मंदिर के लिए इक्कीस फीट छह इंच लंबी बांसुरी बनाई जा रही है। इस बांसुरी को तीन मुस्लिम कारीगर बाईस साल पुराने बांस से बना रहे हैं। उनका दावा है कि ये दुनिया की सबसे लंबी बांसुरी है। मध्य प्रदेश के मंडला में एक कारीगर ने Ayodhya के राम मंदिर का मॉडल कांच की बोतल के अंदर बनाकर तैयार किया है। मंदिर के इस मॉडल को बांस से बनाया गया है। Ayodhya में स्ट्रीट लाइट के खंभों पर छोटे स्पीकर लगाए गए हैं। इन स्पीकर के जरिए लगातार भगवान राम के भजन और कीर्तन सुनाए जा रहे हैं। Ayodhya में pran pratishtha से पहले यू पी ए टी एस ने तीन संदिग्धों को पकड़ा है। तीनों संदिग्ध आतंकी अर्श डल्ला गैंग के सदस्य बताए जा रहे हैं। संदिग्धों से पूछताछ की जा रही है। साथ ही पूरे शहर की चौकसी बढ़ा दी गई है।
कड़ाके की ठंड के बावजूद राम भक्तों का उत्साह चरम पर है। शहर में जगह जगह धार्मिक कार्यक्रम किए जा रहे हैं। रामलला की pran pratishtha से पहले उनके स्वागत के लिए स्पेशल बैंड भी वहां पहुंच गया है।
पी ए सी के इस बैंड ने शहर के लता मंगेशकर चौक पर अपनी प्रस्तुति दी। इस बैंड की धुन ने लोगों को बरबस ही अपनी तरफ खींच लिया और उन्हें झूमने पर मजबूर कर दिया।
Ayodhya पूरी तरह से राममय हो चुकी है और आप देख सकते हैं कि यहाँ बैंड के जरिए रामधुन गाई जा रही है और लगातार इस तरीके के जो आयोजन हैं वो जगह जगह पर देखने को मिल रहे हैं।
तो वहीं अदिति शुक्ला ने भजन गाकर राम भक्तों के उत्साह को और बढ़ा दिया।
मिले हैं जब चारों भैया कि अब तो आ गए हैं सुख धाम Ayodhya के राजा राम।
देश के कोने कोने से कलाकार Ayodhya पहुंचे और रामधुन में रमे नजर आए,
Ayodhya नगरी को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है। इसके लिए देश के कई शहरों से फूल मंगवाए गए हैं और इन फूलों से मंदिर से लेकर वहां जाने वाले सभी रास्तों को भी सजाया जा रहा है।
जिसके लिए हापुड़ और कोलकाता समेत देश के कई शहरों से सत्तर टन से ज्यादा फूल मंगाए गए।
दिवाली का माहौल इस वक्त देखने को मिल रहा है। फूल मालाओं की बात करें या फिर रात को होने वाले दीपोत्सव की बात करें, इस वक्त मैं आपको तस्वीरें दिखा रहा हूं जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र की। इस वक्त वहां पर पूरे प्रांगण को फूलों से सजाया जा रहा है।
Ayodhya की ज्यादातर गलियां रंग बिरंगे फूलों से सज गई हैं, जबकि बाकी जगहों पर सजाने का काम जारी है।
Ayodhya की गलियां, Ayodhya की सड़कें, Ayodhya के चौराहे एक बहुत अच्छे ढंग से सबको व्यवस्थित ढंग से सबका स्वच्छता को, सबका प्रकाश को, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे ढंग से व्यवस्थित कर दी गई हैं।
नैना भीगे भीगे जाए कैसे खुशी।
इसके साथ ही शहर में जगह जगह भगवान राम के बड़े बड़े कटआउट लगाए गए हैं, जो काफी आकर्षक हैं।
pran pratishtha समारोह को खास बनाने में जुटे अधिकारी कोई भी कोर कसर नहीं छोड़ रहे। पूरे शहर को जहां फूलों और खूबसूरत लाइटों से सजाया गया है, तो वहीं राम भक्तों के लिए लेजर शो का आयोजन किया जा रहा है।
सरयू नदी के तट पर आयोजित लेजर शो ने सबको मंत्रमुग्ध कर दिया। इस लेजर शो में रामायण के प्रमुख अंशों को बेहद खूबसूरत और प्रभावी तरीके से दिखाया गया।
अब हम आप पहुंचे हैं रात के समय में और आपको दिखाएं कि सरयू तट के पास, राम की पैड़ी के पास किस तरह की तस्वीरें देखने को मिल रही है। सबसे पहले इस अलौकिक तस्वीर को आप देखिए, लेजर लाइट शो यहाँ पर चल रहा है।
सरयू तट पर होने वाले लेजर शो को देखने हर रोज हजारों लोग पहुंच रहे हैं,
Ayodhya में चारों ओर राम नाम की गूंज सुनाई दे रही है। पूरे शहर में राम भक्ति के अलग अलग रंग दिखाई दे रहे हैं। वहीं राम भक्तों में सेल्फी लेने की भी होड़ मची है।
जिसके लिए शहर में अलग अलग जगहों पर सेफ्टी पॉइंट बनाए गए हैं।
Ayodhya नगरी जो है धीरे धीरे अब यहाँ पर बदलाव की बयार बह रही है और उसी कड़ी में आप देखिए कि यहाँ पर I love Ayodhya चस्पा है और ये भी एक अलग है तस्वीर, एक सेल्फी पॉइंट यहाँ पर बनाया गया है।
सेल्फी पॉइंट पर पहुंचे लोगों में गजब का उत्साह नजर आया।
सीताराम जी की प्यारी राजधानी लागे, राजधानी लागे।
जगह जगह बनाए गए ये सेल्फी पॉइंट रामनगरी की सुंदरता को तो बढ़ा ही रहे हैं, Ayodhya आने वाले श्रद्धालुओं को भी ये सेल्फी पॉइंट काफी पसंद आ रहे हैं।
हे मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजिर बिहारी।
राम भक्त Ayodhya के मंदिरों में पूजा तो कर ही रहे हैं, साथ ही सेल्फी पॉइंट पर तस्वीरें भी ले रहे हैं,
बाईस जनवरी को होने वाले समारोह को भव्य बनाने के लिए तैयारियां जोरों पर हैं। देश विदेश से उपहारों के पहुंचने का सिलसिला भी जारी है और इस बीच पांच हजार लीटर शुद्ध देसी घी Ayodhya पहुंचा है।
जिसका इस्तेमाल ramlala की pran pratishtha के लिए बनने वाले प्रसाद में किया जाएगा।
पांच हजार लीटर जो इस वक्त वो घी है वो शुद्ध घी इस वक्त पहुंचाया गया है, क्योंकि वो प्रसाद जो मेहमानों को मिले वो शुद्धता से भरा हुआ हो, इस चीज की कोशिश की जा रही है।
बताया गया कि कानपुर में करीब पांच हजार किसानों ने इस खास घी को तैयार किया।
महाप्रसाद, उसमें इसका घी का उपयोग होगा। ये देसी गाय का शुद्ध बिलोना घी है, हम लोग कानपुर से ही लेके आए हैं।
कानपुर से एक ट्रक के जरिए घी Ayodhya लाया गया और श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट को सौंप दिया गया।
इस बीच लखनऊ से लेकर Ayodhya तक सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। सुरक्षाकर्मी चप्पे चप्पे पर नजर बनाए हुए हैं। हर आने जाने वाले लोगों की तलाशी ली जा रही है।
एक दिन पहले तीन संदिग्ध लोगों के पकड़े जाने के बाद पूरी Ayodhya को छावनी में तब्दील कर दिया गया और किसी भी हालात से निपटने के लिए शहर भर में आर ए एफ के जवानों ने मोर्चा संभाल लिया।
Ayodhya में इस वक्त हाई अलर्ट कर दिया गया है और तमाम जो सेंट्रल फोर्सेस हैं उनको यहां पर तैनात कर दिया गया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि इस वक्त तमाम जो सेंट्रल फोर्सेस हैं वो इस वक्त यहां पर तैनात कर दी गई हैं। आर ए एफ को जो है तैनात कर दिया गया है।
शहर में जगह जगह रैपिड एक्शन फोर्स की महिला जवान भी तैनात नजर आईं।
हथियारों से यहाँ पर लैस हैं कि अगर किसी भी तरह की कोई गड़बड़ी की जाती है, कोई देश विरोधी ताकत वाला यहाँ पहुंचता है, कुछ गड़बड़ करने की कोशिश करता है, तो ये महिला जो पुलिस फोर्स है हमारी उन्हें मुंह तोड़ जवाब देगी।
हनुमानगढ़ी मंदिर हो या फिर कोई और जगह, पूरी तलाशी के बाद ही लोगों को अंदर जाने दिया गया।
साथ ही पूरे शहर में सी सी टी वी कैमरे भी लगा दिए गए हैं ताकि लोगों पर निगरानी रखी जा सके। रामनगरी की सुरक्षा को अभेद्य बनाने के लिए यू पी पुलिस, पी ए सी, विशेष सुरक्षा बल समेत एन डी आर एफ की टीमों को भी तैनात कर दिया गया है।
Ayodhya में सरयू नदी और घाटों पर एन डी आर एफ की तीन टुकड़ियां भी तैनात कर दी गईं ताकि वहां कोई अनहोनी होने पर तुरंत मदद पहुंचाई जा सके।
Ayodhya की त्रिस्तरीय सुरक्षा व्यवस्था हम आपको दिखा रहे हैं। जल हो, थल हो, नभ हो, हर तरफ कड़े सुरक्षा के इंतजाम हैं। और आप देखिए, ये जल सुरक्षा के तहत ये एन डी आर एफ के जो जवान हैं वो अपनी नौका को तैयार कर रहे हैं।
एन डी आर एफ की ये टीमें अत्याधुनिक राहत बचाव उपकरणों से लैस हैं और किसी भी प्रकार की आपदा के दौरान राहत बचाव ऑपरेशन को पूरा करने में सक्षम हैं।
कहीं भी अगर कोई भी व्यक्ति स्नान के दौरान कोई भी अप्रिय घटना घटती है तो उससे निपटने के लिए हम तैयार हैं।
नावों को जी पी एस से लैस किया जा रहा है। pran pratishtha के लिए आने वाले लोगों की सुरक्षा के लिए बार कोडिंग का इस्तेमाल किया जा रहा है और पूरी जांच होने के बाद ही उन्हें जाने दिया जा रहा है।
और इस समय एक बड़ी खबर आ रही है, ram mandir पर जारी सियासत से जुड़ी ये बड़ी खबर। कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने एक बार फिर ram mandir के बारे में विवादित बयान दिया है। उन्होंने आरोप लगाया है कि मंदिर बनाना लक्ष्य नहीं था बल्कि बाबरी को गिराना मकसद था। साथ ही दिग्विजय सिंह ने सवाल उठाए कि अधूरे मंदिर में pran pratishtha क्यों की जा रही है। उन्होंने इसे शास्त्रों का उल्लंघन बताया। जिस तरीके से शंकराचार्य कई ये कह रहे हैं, चार शंकराचार्यों में से दो शंकराचार्य का ये कहना है कि शास्त्रों में लिखा हुआ है कि अधूरे मंदिर में pran pratishtha नहीं होनी है। यही बात दिग्विजय सिंह ने भी दोहराई है।
मूर्ति पहले जो दिखाई थी उसमें तो जो राम दरबार का चित्र था। इस बार जो आज जो उन्होंने दिखाई है मूर्ति, इसमें कि उसमें पाँच साल की आयु के वो उसका स्वरूप है राम जी का। निर्माणाधीन मंदिर के अंदर pran pratishtha होना उचित नहीं है। ये शास्त्र है, शास्त्रों के आधार पर ही हमारे धर्म का पालन हजारों सालों से होता आया है और जो विधि है उसकी, उसके आधार पर ही ये सब होता आया है। उसका उल्लंघन क्यों किया जा रहा है, किस उद्देश्य से किया जा रहा है? जिस भूमि का विवाद था।
कहते थे रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे।
रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह पर जारी राजनीति एक बार फिर गर्माती नजर आई। बीजेपी ने कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों पर रामद्रोह का आरोप लगा दिया, तो वहीं विपक्षी दलों ने बीजेपी को कटघरे में खड़ा करने की कोशिश की।
कांग्रेस ने शंकराचार्यों की आपत्तियों को जरिया बनाकर बीजेपी को एंटी हिंदू बताया।
अच्छा ठीक है, हम लोग निमंत्रण पत्र मिलने के बाद भी वहां जाने से इनकार कर दिए हैं, तो इसलिए अगर हम एंटी हिंदू है तो शंकराचार्य वो क्या होते हैं? तो मोदी जी का असली आचार्य है, बाकी शंकराचार्य कुछ नहीं है। तो देश में के एक ही हिंदू बचे हैं मोदी जी, और उन मोदी जी के जितनी चमचों हैं वही सब हिंदुस्तान के हिंदू है।
बंगाल कांग्रेस अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी ने बीजेपी पर हिंदू धर्म से खिलवाड़ करने का आरोप भी लगाया।
हिंदू धर्म को एक चुनावी मुद्दा बनाने जा रहे हैं, आज से नहीं बराबर। हिंदू धर्म के साथ मैं कहूंगा जब बीजेपी पार्टी खुद एक खिलवाड़ ना करे, बीजेपी पार्टी खुद हिंदू धर्म का धज्जियां उड़ा रहे हैं।
कांग्रेस के ये बयान बीजेपी को शूल की तरह चुभे।
और उसने इसका प्रतिकार करने में जरा भी देरी नहीं की। भारतीय जनता पार्टी ने अधीर रंजन चौधरी के बयान को उनकी राजनीतिक मजबूरी बताया।
बीजेपी नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने कहा कि अधीर रंजन चौधरी को सनातनी होने के बावजूद ऐसे बयान इसलिए देने पड़ रहे हैं क्योंकि सोनिया और राहुल गांधी की लाइन पर चलना उनकी मजबूरी है।
अधीर रंजन चौधरी क्या बोल रहे हैं, उनकी मजबूरी है। वो चाहे इष्ट उनका हिंदू है, सनातनी है, लेकिन उनका राजनीतिक मजबूरी है कि उनको सोनिया गांधी जी की लाइन लेनी पड़ रही है, राहुल गांधी जी की लाइन लेनी पड़ रही है, इसलिए वो भारत के प्रधानमंत्री पे भी सवाल उठा रहे हैं। ये वही लोग हैं जो कहा करते थे कि मोदी जी की सरकार आ गई, मंदिर कब बनेगा, डेट बताओ।
लेकिन कांग्रेस अपने रुख पर कायम रही और प्राण प्रतिष्ठा समारोह पर शंकराचार्यों की आपत्तियों को मुद्दा बनाती दिखी।
pran pratishtha होती है तो उससे पहले शिखर शिखा की पूजा होती है, ध्वज की पूजा होती है। तो यहाँ शिखर बना ही नहीं है, ध्वज लगाने का सवाल ही नहीं है। तो ये शंकराचार्य बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा हूँ।
यही नहीं, कांग्रेस ने प्राण प्रतिष्ठा समारोह को राजनीतिक कार्यक्रम बता दिया।
ये कार्यक्रम तो शुद्ध रूप से भारतीय जनता पार्टी और आर एस एस द्वारा आयोजित है और राजनीतिक उद्देश्य से ये इनकम्प्लीट मंदिर को में pran pratishtha का कार्यक्रम ये लगाया गया है।
इसी बीच कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह लगातार रामलला की मूर्ति पर सवाल उठा रहे हैं। इसके लिए उन्होंने शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद जी महाराज के सुझावों को आधार बनाया
और सोशल मीडिया पर पोस्ट किया कि मैं तो शुरू से यही कह रहा हूं कि जिस रामलला की मूर्ति रखे जाने पर विवाद हुआ, विध्वंस हुआ, वो कहाँ है? दूसरी मूर्ति की क्या आवश्यकता थी? हमारे गुरु शंकराचार्य स्वामी स्वरूपानंद जी महाराज ने ये भी सुझाव दिया था कि राम जन्मभूमि मंदिर में भगवान राम की मूर्ति बाल स्वरूप होकर मां कौशल्या की गोद में होनी चाहिए, लेकिन जिस मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है वो तो बाल स्वरूप की नजर नहीं आती है। हालांकि दिग्विजय सिंह के सवालों को उमा भारती ने सिरे से खारिज कर दिया।
आप किन की बातें कर रहे हो? दिग्विजय सिंह जी की, उनकी तो आदत ही है कुछ ना कुछ बोलने की। उनके बोलने का महत्व खत्म हो गया है। बल्कि उनकी हालत ये हो गई थी कि वो खुद ही बोलते थे कि मैं जहाँ दिख जाऊंगा वहाँ वोट कम हो जाएंगे, इसलिए आप ऐसे लोगों की बात मत करिए ना।
ram mandir आंदोलन में अहम भूमिका निभाने वाली उमा भारती यहीं नहीं रुकी। उन्होंने विपक्षी दलों, खास तौर पर कांग्रेस को इतिहास की याद दिलाते हुए रामद्रोही करार दिया।
उमा भारती ने ये कहते हुए कांग्रेस को घेरा कि उसने हमेशा राम के अस्तित्व पर सवाल उठाए।
वो तो इसलिए बन गया क्योंकि आप आ नहीं रहे हो, और आप आ क्यों नहीं रहे हो ये भी क्लियर है। आपने अपने एफिडेविट में जो सरकार ने दिया था, जब मनमोहन सिंह जी की सरकार थी तो उन्होंने दिया था ना एफिडेविट कि राम पैदा ही नहीं हुए, राम थे ही नहीं भारतवर्ष में। तो अब उसके बाद तो ये इस लायक नहीं है कि कुछ भी बोल सके, मुंह दिखाने लायक नहीं है।
इसके अलावा उमा भारती ने शिवपाल सिंह यादव द्वारा कार सेवकों पर गोली चलाने को संवैधानिक और न्याय संगत करार देने पर भी अपनी नाराजगी जाहिर की।
उनके खोपड़ियों में गोली मारी थी, उनके सीने में गोली मारी थी। इसलिए मैं चाचा को कहूंगी कि चाचा उस समय पे तुमने तो नहीं किया, लेकिन जिनने भी ये काम किया उनके जो भी लोग बचे हुए हों वो घुटनों के बल रेंगते हुए Ayodhya में जाएं और माफी मांगें।
इंडिया अलायंस में शामिल पार्टियां अपने रुख पर अड़ी नजर आईं। उन्होंने बीजेपी पर राम का नाम लेकर राजनीति करने और ज्वलंत मुद्दों से लोगों का ध्यान भटकाने की कोशिश करने का आरोप लगाया।
आर जे डी सांसद मनोज झा अपने नेता तेजस्वी यादव की ही तरह देश में मौजूद समस्याओं पर ध्यान न देने के लिए बीजेपी को घेरते नजर आए,
मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, चर्च की साइज के लिए नहीं चुनी जाती है सरकारों का। मतलब मणिपुर में फिर जो घटना हुई उस पर मैं प्रधानमंत्री जी और बड़े लोगों की कोई प्रतिक्रिया नहीं देता। इतनी बड़ी बड़ी समस्या है समक्ष, लेकिन हाँ, आप ट्वेंटी फोर सेवन चाह रहे हैं कि इस स्पेक्टिकल के तहत बाकी चीजों पर चर्चा ना हो। राम भी बहुत नाराज होंगे आपसे।
जबकि केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने ram mandir को भारतीयों की अस्मिता से जोड़ते हुए विपक्ष पर हमला बोला।
सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है, पूरे संवैधानिक तरीके से कार्यक्रम हो रहा है और मैं समझता हूं इसका राजनीतिकरण किसी ने नहीं करना चाहिए। ये हमारी आस्था, हमारे विश्वास, हमारे धर्म और हम सबकी अस्मिता का सवाल है।
वहीं केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि जिसकी राम में श्रद्धा नहीं वो Ayodhya न आए।
पीपल फील that श्रद्धा, भक्ति जो भावना होता है, इंस्पिरेशन होता है, वो भी बहुत बड़ा चीज है। आपको नहीं चाहिए तो छोड़ दो, आप जो लोग जाते हैं जाते हैं ना।
असम के जोरहाट में कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के खिलाफ एफ I R दर्ज की गई है। बताया गया कि राहुल गांधी ने जोरहाट में यात्रा के दौरान अपना तय रूट बदल लिया,
जिससे इलाके में अफरा तफरी जैसा माहौल बन गया। राहुल गांधी की न्याय यात्रा का छठा दिन है। कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा का नेतृत्व कर रहे राहुल गांधी कल असम पहुंचे। प्रशासन के मुताबिक असम के जोरहाट में यात्रा ने अपना रूट बदल लिया। जिस रूट की इजाजत दी गई थी उस पर न जाकर काफिला दूसरी तरफ मुड़ गया, जिससे लोगों में अफरा तफरी मच गई। जिसके बाद पुलिस ने स्वतः संज्ञान लेते हुए कांग्रेस की न्याय यात्रा और उसके आयोजक के खिलाफ एफ I R दर्ज कर ली। सुबह होने के साथ ही मामले पर सियासत गर्मा गई। कांग्रेस ने बी जे पी पर यात्रा को रोकने की कोशिश करने का आरोप लगाया।
असम के जोरहाट में कल रात न्याय यात्रा पर एफ I R दर्ज हुई और सुबह कांग्रेस नेता राहुल गांधी माजुली द्वीप के लिए रवाना हुए। इस दौरान उनके साथ कांग्रेस के कई बड़े नेता मौजूद थे।
जो नाव पर बैठे और ब्रह्मपुत्र नदी के बीच स्थित माजुली द्वीप पर पहुंचे। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के छठवें दिन एक अलग तस्वीर दिखाई दी। यात्रा की बस पीछे रह गई और राहुल गांधी अपने सहयोगियों के साथ नाव में बैठकर आगे बढ़ गए। इस दौरान पार्टी महासचिव जयराम रमेश और प्रदेश अध्यक्ष भूपेन कुमार बोरा भी उनके साथ मौजूद थे। माजुली पहुंचते ही राहुल गांधी ने रैली की और लोगों को संबोधित किया। इस दौरान बी जे पी आर एस एस पर जुबानी हमला करते हुए राहुल ने कहा कि हम आपको आदिवासी कहते हैं और बी जे पी आपको वनवासी कहती है।
आदिवासी मतलब जो सबसे पहले नागरिक था। वनवासी का मतलब वो व्यक्ति जो जंगल में रहता है।
राहुल गांधी ने कहा कि हम आदिवासियों को उनका हक देना चाहते हैं, जबकि बी जे पी हक छीन रही है। असम के माजुली में भी कांग्रेस नेता ने एक बार फिर मणिपुर में गृह युद्ध जैसे हालात की बात कही।
कांग्रेस ने न्याय यात्रा पर हुई एफ I R को मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा की बौखलाहट बताया, तो वहीं बी जे पी ने कांग्रेस पर आरोप लगाया कि सांप्रदायिक हिंसा भड़काने के लिए यात्रा का रूट बदला गया।
कांग्रेस ने असम के जोरहाट में यात्रा का रूट बदलने के पीछे दलील दी कि जहां लोग बुलाएंगे वहां हम जाएंगे।
लोग जहाँ पे हमको बुलाएंगे हम वहाँ पे जाएंगे, कोई सरकार हमको रोक नहीं सकती।
बी जे पी ने कांग्रेस पर जानबूझकर यात्रा के तय रास्ते को बदलने का आरोप लगाया और कहा कि राहुल गांधी को पी एम मोदी और सी एम हिमंता का धन्यवाद करना चाहिए।
रूट को डाइवर्ट किया गया। पर्पस ये था कि किसी तरीके इसको कम्युनल वायलेंस का रंग दिया जाए।
वहीं एफ I R को लेकर कांग्रेस के महासचिव जयराम रमेश ने कहा कि सी एम हिमंता न्याय यात्रा से बौखलाए हुए हैं।
असम के मुख्यमंत्री बौखलाए हुए हैं, बड़े परेशानी में हैं, बड़े दुखी हैं और बिल्कुल बेकार की बयान देते रहते हैं।
असम के माजुली पहुंचने से पहले जोरहाट में कांग्रेस की न्याय यात्रा के खिलाफ रूट तोड़ने को लेकर एफ I R दर्ज हुई है।
महाराष्ट्र के सोलापुर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के नब्बे हजार से ज्यादा लाभार्थियों को घर सौंपे। इस दौरान उन्होंने कई लाभार्थियों को घर की चाबी भी दी। गरीबों को घर सौंपते वक्त पी एम मोदी ने अपने बचपन का जिक्र किया और वो भावुक हो गए। उन्होंने कहा कि काश बचपन में भी मैं भी ऐसे घर में रह पाता। बोलते हुए पी एम मोदी का गला रूंध गया और उन्होंने अपने भाषण को बीच में ही रोक दिया।
और मैं जाकर के देख के आया, मुझे भी लगा कि काश मुझे भी बचपन में ऐसे घर में रहने का मौका मिला।
ये चीजें देखता हूं, मन को इतना संतोष होता है। इन हजारों परिवारों के सपने जब साकार होते हैं तो उनके आशीर्वाद मेरी सबसे बड़ी पूंजी होते हैं।
Ayodhya में तीन संदिग्धों की गिरफ्तारी हुई है। बड़ी खबर इस समय की आपको बता दें, ए टी एस का तीनों संदिग्धों पर बड़ा खुलासा। सुक्खा गैंग से जुड़े आरोपी शंकरलाल के तार। सुक्खा से बात करता था आरोपी शंकरलाल, विदेश से खालिस्तानी दे रहे थे निर्देश। Ayodhya की रेकी कर रहा था ये शंकरलाल। तीन आरोपियों के पास मिले संदिग्ध दस्तावेज, फर्जी I D और एस एफ जे के ऑडियो भी बरामद हुए हैं। तो तीन संदिग्धों को गिरफ्तार किया गया है Ayodhya से। यू पी ए टी एस ने यह गिरफ्तारी की है, पूछताछ जारी है। गुरपतवंत सिंह पन्नू के संगठन से जुड़े हुए हैं इन संदिग्धों के तार। हालांकि पुलिस और साक्ष्य जुटाने में लगी हुई है और कहीं कोई और बड़ी साजिश ना हो इसका भी खुलासा होगा। गुजरात के वडोदरा में कल हुए नाव हादसे के बाद आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया गया। इस हादसे में बारह बच्चों समेत सोलह लोगों की जान गई थी। शुरुआती जांच में सामने आया कि नाव पर जरूरत से ज्यादा लोग सवार थे,
जिनमें कई बच्चों ने तो लाइफ जैकेट तक नहीं पहनी थी। बच्चों से भरी नाव झील में सेल्फी लेने के दौरान एक ओर झुकी और सारे बच्चे पानी में गिर गए। मरने वालों में चौदह छात्रों समेत दो शिक्षक भी शामिल थे। बताया गया कि नाव पर क्षमता से ज्यादा लोग सवार थे, जिनमें सिर्फ दस छात्रों ने ही लाइफ जैकेट पहनी थी। रेस्क्यू में जुटी एन डी आर एफ की टीम भी उन्हीं लोगों को बचा पाई जिन्होंने लाइफ जैकेट पहन रखी थी। मामले में एफ आई आर दर्ज कर नौ टीमें बनाई गई हैं। वहीं दो आरोपियों को पकड़ लिया गया है।
कलेक्टर द्वारा इनकी इंक्वायरी आने वाले दस दिनों के अंदर करके सरकार को पेश की जाएगी।
हादसे में जान गंवाने वालों के परिवार को चार चार लाख रुपए तो वहीं घायलों को पचास हजार रुपए के मुआवजे का ऐलान किया गया है।
और अब बात D P World I L T twenty season two की, जहां दुनिया भर के टॉप ट्वेंटी हीरोज भिड़ेंगे और कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। D P World I L T twenty season two शुरू हो रहा है आज रात आठ बजे से। एंड पिक्चर्स और जी फाइव पर देखना ना भूलें। तो देखिए D P World I L T twenty season two का पहला मैच शारजाह वॉरियर्स और डिफेंडिंग चैंपियंस गल्फ जॉइंट्स के बीच आज रात आठ बजे एंड पिक्चर्स और जी फाइव पर। प्रधानमंत्री मोदी ने बेंगलुरु में बोइंग के नए परिसर का उद्घाटन किया।
कर्नाटक के बेंगलुरु में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विमान बनाने वाली कंपनी बोइंग के India engineering and technology centre परिसर का उद्घाटन किया। इस दौरान कर्नाटक के राज्यपाल थावरचंद गहलोत और मुख्यमंत्री सिद्दरमैया भी मौजूद रहे।
कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक देश एक चुनाव के लिए बनाई गई हाई लेवल कमेटी के सचिव को पत्र लिखा। पत्र में उन्होंने कहा कि उनकी party one nation one election के विचार का कड़ा विरोध करती है। उत्तर प्रदेश में आगामी लोकसभा चुनाव के लिए समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल के बीच सीटों को लेकर सहमति बन गई है। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के जरिए इसकी जानकारी दी। टी एम सी नेता महुआ मोइत्रा ने सरकारी बंगला खाली कर दिया है। इससे पहले महुआ दिल्ली हाईकोर्ट पहुंची थी, लेकिन अदालत ने बंगला खाली करने वाले नोटिस पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था।
Zee News.